वानरिंद जातक वानरिंद जातक कथा नमर 57 एक बंदर था बंदर की कहानी है बंदर बड़ा चत्र और चालाग था तो बंदर क्या करता था वो पेड़ों पे ढूंता था कि उसे मीठे फल कहां मिलेंगे लगबग सारा जंगल उसने चान मारा एक जगए ऐसी थी जहां पानी के तालाब की बीच में एक टापू था उस टापू पे पेड़ लगे हुए थे और उस पे जामुन के पेड़ों पे बड़े अच्छे अच्छे जामुन लगे हुए थे बंदर ने वहाँ जाने का उपाय सोचा क्योंकि बंदर बड़ा चलाकता है उसने देखा कि कहां कहां से वो टप कर या जब करकर जा सकता है तो उसने वो रासा ढूंड लिया जहां से वो पत्थरों के उपर टप के कूद कूद के और वो टापू तक चला गया और टापू पे जाके उसने पेड़ पे चड़के वो जामुन खानी सुरू की जब वो जामुन खाता था तो उसका रोज का नियम बन गया वो टप करता कूदगूद के आता और पेड़ पिछड़ता जामन खाता और चला जाता उस टापू के जो पानी भरा होता उसमें एक मगर मच्च का परिवार भी दियाता था उसकी पतनी उसके बच्चे तो उसकी पतनी उस बंदर को रोज टपते हुए देखा करती थी उसकी पतनी के मुँँ में पानी आ गया कि इस बंदर का हिर्दे मास यानि कि इसका दिल खाना चाहिए क्योंकि ये बड़ा हश्पुष्ट और मोटा बंदर है और बहुत दिन से हमने ताजा मास भी नहीं खाया तो उसने मगर मस्से कहा कि मुझे इसका हिर्दे मास वो मुझे लाके दो तो मगर मस्स ना सोचा कि मैं कोई तरकीब ड़ाता हूँ जिससे कि मुझे इसका मास खाने को मिल जाए तो वो बंदर जब अगले दन आया उसने टप के पत्थरों से खूद के और जब वो टापू पे चला गया तो वहाँ उसने खाना खाया इस बीच में क्या हुआ कि मगर मच्छ जो पत्थर जिन से वो टाप के जाता था वहाँ पर लेट गया और मक्ड बना के पड़ गया सांस रोक के पड़ गया ऐसे जैसे मिट्टी का ही टापू हो चुप चाप जब बन्दर बाप जाने लगा तो बन्दर ने देखा कि ये जो टापू है ये जो बीच में उभार था जहां से में टपता था जहां से में जंप करता था ये कुछ जाता हूँचा हो गया पहले इतना हूँचा नहीं था वो चतुर था दिमाग का तेज था तो उसने कहा कुछ गड़ लगती है लगता है कि मगर मच्चा के यहां लेट गया और वो मुझे खाना चाहता है तो उसने कहा पता करना चाहिए तो उसने कहा अरे पत्थर, अरे पत्थर क्या हुआ, आज तेरी तवेट तो ठीक है पत्थर से अवाज नहीं आई तो उसने दुबारा कहा अरे पत्थर भाई, क्या हो गया आज तो यार, बोली ने रहे हो आप नाराज हो क्या अब तो मैं आपके उपर कूता भी वड़े आराम से हूँ आप उसने कह रहे थे, कि मैं बहुत जोड़ से कूता हूँ आपको छोड़ लगती है और आज आप बात ही नहीं कर रहे हो पत्थर फिर नहीं बोला, क्योंकि मगरम अचना सोचा कि मैं बोला, तो पता चल जाएगा पर उसने तिवारा किया क्या बात है, तवित खराब है क्या इस तीन वार के कहने पे जो मगरम अचना उसका दिमाग घूमा उसने कहा कि ये पत्थर बोलता होगा तब ही ये आता है अगर ये मैं नहीं बोलूँगा यानि पत्थर नहीं बोलेगा तो ये आएगा नहीं, तो मुझे खाने को मिलेगा नहीं तो उसने का हाँ आज तब थोड़ी सी मेरी खराब है और तुम सनाओ जामुन अच्छे थे जो तुमने खाए तो उसने का हाँ जामुन बहुत अच्छे थे और ठीक बात है तो उसने का तुम कौन हो अब यो मगरमच था उसने का भेद खुल गया है उसने का मैं मगरमच हूँ और मैं मेरी जो पतनी है वो तुमारा हिर्दे मास खाना चायती है और मैं इसलिए लेटा हुआ हूँ तो बंदर बड़ा धहरेवान और समझदा था उसको धरती बोलते हैं धहयती बोलते हैं पाली के अंदर या हिंदी में बोलते हैं धरती यानि धरती का मतलब है कि बहुत ज़्यादा अच्छा मैनेज करने वाला और बहुत सहन सील ऐसे विक्ति को और वो बहुत ज़्यादा समझदार भी था और quick mind था यानि कि उसके जो मन मस्किस की जो गती थी वो बहुत अच्छी थी उसे सुल्जाना आता था और वो अपने वचन का भी पक्का था वो जूटा भी नहीं था और उसमें त्याकी भावनाब थी वो चीजें छोड़ भी सकता था तो उसने का अच्छा ठीक है मगर मच ने जब कहा कि मैं खाना चाहता हूँ उसने का ठीक है तुम अपना मूँ खोलो तुम अपना मूँ खोलो और मैं तुमारे मूँ में स्वेम जम करके आता हूँ ऐसा उसने कहा तो मगर मच ने अपना पत्थर पे मूँ खोल दिया और मूँ खोल के वो इंत्यार कने लगा जैसे ही मगर मच्छ ने अपना मूँ खोला मगर मच्छ की खास बात है कि अगर वो मूँ खोलेगा तो उसे सामने का दिखाई नहीं देगा क्योंकि मूँ खोलते ही उसकी आँखें के आगे उसका मुह आ जाता है ये उसके साथ में और ये बात बंदर को पता थी क्योंगी वो चतुर था बुद्धिमान था तो उसने मुह खोला तो उसे ये नहीं पता चला कि सामने वाला क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है और बंदर ने धरती माने प्रतन किया जंप किया और बंदर वहां कूदता हुआ और उसके मुह के ऊपर एक जंप लगाता हुआ और कूद के पार करके चला गया और जाके बोला अरे मगरमच भाई मैं तो आपके मुह में आया आपने मुझे खाया ही नहीं ऐसा कहके और उसको बायबाय टाटा करके चला गया तब मगरमच ने ये गाता कही ये बात कही जो पाली केंदर आती है कि जो व्यक्ति, यहां उसने बंदर के लिए कहा है, वैसे ये, चुंकि ये मॉरल कहानिया हैं, ये सील समाधी और प्रग्या की हैं, इसलिए सारी कहानियों में सील समाधी प्रग्या के वारे में बताया जाता है पहली जो मैंने आपको जातक नमबर तीन कहानी बताई थी सौनिक कटोरी वाली उसमें भी ये नियम आता है कि लालच नहीं करना चाहिए लालच करने से नुक्सान होता है व्यक्ति मर भी जाता है वो जो ब्यापारी था लालची वो मर गया उस कहानी का उद्देश से वो था और इस कहानी का उद्देश गाथा के अंदर ये है जो मैं आपको सिंपल सब्दों में बताता हूँ वैसे बंदा के लिए हैं मगर सभी मनुस्य के लिए कहा गया है कि जो मनुष से अपने वचन का सत्य होता है यानि कि अपने वचन का पलंग करता है अपनी बात का वचन का माने बात का पलंग करता है क्योंकि बंदर ने अपने वचन का पलंग किया उसने कहा कि मैं आपके मुह में आता हूं तो उसने जूटने बोला, वो मुझे गया और जिसके अंदर धम होता है, प्राकर्टिक होता है और बड़ी गती उसके मन की तेज होती है, यानि वो चत्र होता है विचार बुद्धी वाला होता है, तो वो विचार बुद्धी था, उसे ये पता था कि जब ये मुझे खोलेगा, तो ये मुझे देख नहीं पाएगा तो ये युक्ती थी, उसकी विचार बुद्धी थी, समझ थी, उसकी प्रग्या थी फिर उसने प्रतन भावना की, यानि कि उसमें ध्रती थी, उसमें साहस भी था और उसके अंदर वो करने के लिए सेहन सकती भी थी, तो उसने जंप लगाई बड़ी, पहले दिन के मुकाबले बड़ी जंप लगाई, ज्यादा उसने यतन किया, पतन किया अगर ये पकड़ी भी लेगा तो अभी कोई बात नहीं है, अगर उसे अपना प्रतन किया तो वह यह कहता है, कि जो विक्ति इन चार बातों को रखता है या करता है, वह अपने सत्रू पे भी वιजय पा सकता है यानि सत्रोवी को भी वो जीत सकता है उसका भी दिल खुश कर सकता है प्रशंता प्राप्त कर सकता है ये इस कहानी का moral part है moral education है आचार यानि कि जो सदाचार की सिख्चा है वो ये है एक कहानी और भी चलती है क्योंकि जो वानरिंदर करके है ये जाताक है इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दिया गया है दूसरी कहानी में दूसरी कहानी क्या है जो चलती है और जो जो सुनाई जाती है बच्पंस, जो हमने भी सुनी है उसमें ये कहा जाता है कि एक बंदर जाता है नदी को पार करता हुआ और उसकी मगरमच से दोस्ती हो जाती है मगरमच बड़ा भूका था वो पेड़ पे चलगे जामुन तोड़ता है और बंदर को खलाता है मगरमच वो मीठे जामुन खाका के बड़ा खुस होता है उसके बाद में वो एक दिन उन मीठे जामन को अपनी पत्नी के लिए लेके जाता है पत्नी जब जामन खाती है तो उसके मन में लाला चाह जाता है वो कहती है कि अरे जब जामन इतनी मीठी हैं तो जो रोज जामन खाता होगा उसका दिल कितना मीठा होगा और मैं उसका दिल खाना चाहती हूँ वो अपने पती से इसकी ख्वाइश करती है जो मगरम अच्छ है वो बड़ा बेफकूप सा है वो कहता है अच्छा ठीक है वो मेरा दोस्त है मैं कैसे करूंगा उसको कैसे लाँगा तो वो कहता है ये तो ठीक बात नहीं है मगर चल तुम नहीं मनेगी तो मुझे लेके आना पड़ेगा तो वो बंदर से जामूल ले ले लेता है और जामूल लेने के बाद क्योंकि वो बंदर को रोज उस पानी में पार कराता है अपने उपर तो जो जामून लेके जब बंदर को नदी के तरफ छोड़ना जाता है तो उसके बात रुकती नहीं है वो कहता है कि बंदर भाई तुमारी मेरी दोस्ती पक्की है मगर क्या है कि मेरी जो पत्नी है वो तुमारा दिल खाना चाहती है वो कहती है कि जिसके जामन इतने मीठे हैं उसका दिल कितना मीठा होगा, मैं क्या करूँ वन्ना वो मुझे ऐसे कहीगी और वैसे कहेगी और आज तुम्हें मारेगी और तुम्हारा वो खायगी तो बंदर बड़े कुसागर बुद्धी का दिखाया है और वो कहता है कि रहे भाई ये तो आपने बड़ा अच्छा किया कि अगर आपकी पतनी मेरा दिल खाएगी ये तो अच्छी बात है कि चलो उनका दिल खुसो जाएगा मगर आप मुझे पहले बताते तो मैं तो दिल जामुन के उपर पेड़ के पचोड़ाया आपको पता है कि हम जितनी बंदर जात वाले लोग हैं वो अपना दिल अपने साथ लेकर नहीं चलते हम अपना दिल तो पेड़ पर टांग के रखते हैं हमेसा दिल हमारा पेड़ पर टांगा हुआ रहे जाता है और हम बिना दिल के चलते हैं अब अगर दिल खाना है तो आप मुझे इसके पार ले लिए चलो और मैं आपको जो दिल है वहाँ से लेकर साथ चलूँगा तो कहता चलो ठीक है तो वो उसको पेड़ पर छोड़ता है और पेड़ पर चड़ने के बाद में बंदर कहता भाई मगर मच टाटा भाई भाई हमारी दोस्ती तुमारी दोस्ती बस इतनी थी और उसके बाद वो कहानी खतम हो जाती है यह कहानी जातक कहता की कहानी है जाता कता नमबर 57 है इसको थोड़ा तोर मड़ो के पेस किया गया है आप भी चाहें तो इसमें थोड़ी बात अपनी तरफ से कह सकते हैं क्योंगे ये कता है इसमें जो सदाचार की एजूकेसन है जो सील और प्रग्या की और आचार की जो समाधी की है उसरीप इतनी है कि किसी भी हलत में आप अगर बुद्धी के तेर हैं वैवार के तेर हैं सच बोलते हैं और आप त्याग करने कोशिक कर सकते हैं और कोई का आपका माइंड है मन है तो आप सत्रुपे भी विज़े पालेंगे धन्यवाद